Hello everyone, so how are you all? I hope you all will be very good and in the same good way all of you people will be studying. तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ BA 1st year examination 2024 economics अर्थशास्त्र का पेपर सेकंड आपके लिए मैं लेकर आ, आ चुका हूँ, जो कि इंडियन इकोनॉमी पर आधारित है। तो आप इसी तरह बहुत अच्छे से करेंगे और अपने दोस्तों को शेयर करेंगे, वीडियो अंत तक जरूर देखेंगे। टाइम दिया हुआ है 3 आवर्स, मैक्सिमम मार्क्स 75। तो चलिए शुरू करते हैं, टाइम की बर्बादी ना करते हुए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनिट 1 से आया हुआ क्वेश्चन है भाई। यहाँ पे आ, यहाँ पे फर्स्ट दिया हुआ है, कृषि के वाणिज्यीकरण से आप क्या समझते हैं, कृषि के वाणिज्यीकरण के प्रमुख कारणों एवं प्रभावों को समझाना है। कृषि के वाणिज्यीकरण, तो कृषि के वाणिज्यीकरण से यहाँ पे अभिप्राय है किसी कृषि क्षेत्र को बढ़ाना, किसी के क्षेत्र में बहुत आधुनिक तकनीकों का प्रयोग करना, ये सब वाणिज्यीकरण के अंतर्गत आता है। तो इसे आप क्या समझते हैं ये बताएंगे, ठीक है, फर्स्ट। उसके बाद कृषि के वाणिज्यीकरण के प्रमुख कारण, मतलब प्रमुख कारण क्या है ये आपको बताना है, ठीक है। तो प्रमुख कारण हो सकते हैं जनसंख्या वृद्धि और बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं जो कि बहुत उत्पादन के लिए, ज़्यादा उत्पादन के लिए, ये सभी चीज़ें इसके अंतर्गत आ सकती हैं। उसके बाद उसके प्रभावों को आपको समझाना है, उसके क्या प्रभाव हो सकते हैं, उसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं, उसके क्या नुकसान हो सकते हैं, इन सभी चीज़ों को यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। उसके बाद अथवा में दिया हुआ है उसी के यहाँ पे आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियाँ आपको लिखनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट दिया हुआ है बॉम्बे प्लान। बॉम्बे प्लान क्या है ये आपको लिखना है, उसके बाद टिप्पणी लिखनी है इस पर। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है गांधीवाद नियोजन। गांधीवाद नियोजन क्या है भाई ये आपको लिखना है। गांधीवादी एक होता है, नियोजन होता है, नियोजन मतलब एक तरह का नीति जो किसी कार्य को करने के लिए बनाया गया हो, नियोजित कार्य, इसे कहते हैं नियोजन। तो उसके बाद यहाँ पे उस पर टिप्पणी लिखने है। उसके बाद दिया हुआ है यहाँ पे थर्ड दिया हुआ है भारत में मौद्रिक एवं करेंसी विकास, मौद्रिक विकास, मौद्रिक, मौद्रिक मतलब मुद्रा के लिए, और एवं करेंसी विकास। तो भारत में करेंसी विका, विकास कैसे बढ़ाया जाए, करेंसी को कैसे बढ़ाया जाए। आज देखिए अमेरिका के डॉलर एक रुपये के, एक रुपये हमारा एक रुपया तो उनका अस्सी रुपया, तो उनका पैसा मजबूत है हमारे से अस्सी गुना ज़्यादा। तो यहाँ पे भारत का मौद्रिक विकास कैसे करें और करेंसी विकास कैसे हो, इस पर आपको एक टिप्पणी लिखनी है। इस पर आपको थोड़ा सा ज़्यादा नॉलेज प्राप्त करना पड़ेगा, ठीक है।
तो उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है यूनिट टू से आया हुआ क्वेश्चन भाई फर्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं, सेकंड दिया हुआ है भारतीय अर्थव्यवस्था के प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो जो भारत की अर्थव्यवस्था है उसकी प्रमुख विशेषताएं क्या है, जीडीपी क्या है, कितनी परसेंट है, कितना परसेंट टर्नओवर होता है, इन सभी चीज़ों की जानकारी आप यहाँ के दे सकते हैं। और प्रमुख विशेषताओं का यहाँ पे वर्णन आपको करना है। भारत की अर्थव्यवस्था पर बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था है, एक अरब चालीस करोड़ लगभग यहाँ की जनसंख्या है, आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी अर्थव्यवस्था होगी, ठीक है। तो इन सभी की प्रमुख विशेषताओं को आपको वर्णन करना है। उसके बाद यहाँ पे और में दिया हुआ है उसी के अथवा में निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियां आपको लिखनी है। फिर से यहाँ पे दिया हुआ है भारत की जनसंख्या नीति, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। यहाँ पे भारत की जनसंख्या नीति पर आपको लिखना है, जो कि भारत की जनसंख्या आप लोग जानते होंगे एक अरब चालीस करोड़। तो यहाँ पे आपको उसकी जनसंख्या नीति कैसी है ये आपको बताना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जनसंख्या का प्रवासन, जनसंख्या का प्रवासन किसे कहते हैं भाई, ये आप लोग पढ़ लेंगे। उसके बाद है यहाँ पे जल संसाधन, जल संसाधन पर आप लोग टिप्पणी लिखिए लिखेंगे कि जल संसाधन हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण है, कितना नहीं है, और कौन कौन से फायदे नुकसान, इनकी सभी चीज़ों के लिए जल प्रदूषण, ये सभी चीज़ों का टॉपिक वाइज यहाँ पे आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है वाटर रिसोर्सेस। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है इकाई तीन यूनिट थ्री से आया हुआ क्वेश्चन यहाँ पे थर्ड दिया हुआ है उत्पादन एवं उत्पादकता का क्या आशय है, मतलब उत्पादन एवं उत्पादकता का क्या आशय है। उत्पादन, उत्पादन जो हमारे कंपनी में होता है उसे उत्पादन कहते हैं। उत्पादन किसी, जैसे किसान एक खेत में अपना फसल बोए हैं और उसमें जो उत्पादन होता है वो उत्पादन कहलाता है। और उत्पादकता, उत्पादकता से आशय है यहाँ पे कि जितना फसल वो उत्पादन करता है उसे उत्पादकता कहते हैं। मान लीजिए एक फैक्ट्री है, उसमें दस हजार पीस कोई चीज़ उत्पा, उत्पाद होता है तो यहाँ पे वो कहलाएगा कंपनी की उत्पादकता। तो ये है, ठीक है। उसके बाद भारत में कृषि उत्पादकता को बढ़ाने हेतु सुझाव दीजिए। ये देखिए कृषि उत्पादकता को बढ़ाने हेतु सुझाव क्या है, तो इस पर आपको बहुत से टॉपिक इसके अंदर आ सकते हैं। तो भूमि का सही से उपयोग करना दूसरा है, और कीटनाशकों दवाओं का कम से कम प्रयोग करना, खाद और जैविक पदार्थों का उपयोग करना, मतलब कीटनाशकों का, ठीक है। और बहुत सी चीज़ें आधुनिक जो आधुनिक फसल प्रणाली है उसका उपयोग करके हम बढ़ा सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों को आपको इसके अंतर्गत लिखना है। उसके बाद यूनिट यहाँ पे देख सकते हैं आप, अथवा में दिया हुआ है उसका और में निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियां आपको लिखनी है। तो यहाँ पे फर्स्ट दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, उसमें दो लिखना है।
तो पहला दिया हुआ है भारतीय नियोजन के उद्देश्य, यहाँ पे फिर से आ गया इंपॉर्टेंट को यहाँ पे दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट है ये भी। तो भारतीय नियोजन के उद्देश्य क्या है ये आपको बताना है। यहाँ पे सेकंड दिया हुआ है इंपॉर्टेंट को ये है, ये भी है इंपॉर्टेंट, भूमि सुधार। भूमि सुधार आप क्या कर सकते हैं, निम्नलिखित भूमि का उपयोग आप कैसे कर सकते हैं, किसी बंजर भूमि का उपयोग आप कैसे कर सकते हैं, भूमि सुधार में इसका कौन से फायदे हैं, देश को क्या लाभ है, अर्थव्यवस्था में कौन कौन से सुधार हो सकते हैं, ये सभी चीज़ों को आपको इसके अंतर्गत लिखना है, टिप्पणियां लिखनी है। उसके बाद यहाँ पे थर्ड दिया हुआ है भारत में निजीकरण, उदारीकरण एवं वैश्वीकरण। निजीकरण, भारत में निजीकरण, निजीकरण मतलब प्राइवेट, प्राइवेटिक, ठीक है। तो प्राइवेट यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब ये यहाँ पे ऑब्जेक्टिव ऑफ इंडिया प्लान। उसके बाद उदारीकरण, उदारीकरण मतलब लैंड रिफॉर्म्स, लैंड रिफॉर्म मतलब ज़मीन का फिर से उपयोग करना, तो उदारीकरण कहलाता है। उसके बाद वैश्वीकरण, वैश्वीकरण है पूरे विश्व में यहाँ पे आपको क-, होता है, तो वैश्वीकरण से आपको क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, इन सभी चीज़ों को आपको इसके अंतर्गत लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यूनिट फोर, यूनिट फोर से आया हुआ क्वेश्चन यहाँ पे फोर्थ देख सकते हैं। भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे की औद्योगिक नीति का मूल्यांकन कीजिए। जो भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे में औद्योगिक नीति हुआ उसका मूल्यांकन आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अथवा में दिया हुआ है उसी के निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियां आपको लिखनी है। फिर से हर के अथवा में टिप्पणी लिखने को आ रहा है तो टिप्पणी का आप बिल्कुल अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे पहला दिया हुआ है भारत में सार्वजनिक क्षेत्र। तो सार्वजनिक क्षेत्र कौन कौन से है भैया, आप लोग जानते होंगे, बहुत से सार्वजनिक क्षेत्र है भारत में, तो उसके बारे में यहाँ पे लिखना है। दूसरा दिया हुआ है योजना अवधि में औद्योगिक विकास, जो कि योजना बनाकर जो औद्योगिक विकास करते हैं उसके बारे में आपको लिखना है। और थर्ड दिया हुआ है फेमा एवं फेरा। तो ये फेमा और फे, फे, फेमा और फेरा क्या है इसके बारे में आप लोग अच्छे से देख लेंगे भाई। यहाँ पे कैपिटल्स लेटर में दिया हुआ है, इसका मतलब है यहाँ पे, ठीक है, जो कि इसका फुल फॉर्म भी होगा, तो इसके बारे में आप लोग देख लेंगे। उसके बाद आपका लास्ट यूनिट से आया हुआ है, यूनिट फाइव से फिफ्थ दिया हुआ है, भारत में नवीन आयात निर्यात नीति का आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। आयात निर्यात, ठीक है, तो हमारे देश से जो वस्तुएं भेजी जाती है दूसरे देश में वो कहलाता है निर्यात, और दूसरे देशों से हमारे देश में मंगाया जाता है वो कहलाता है आयात, ठीक है। तो यहाँ पे उसकी नीति का आलोचनात्मक व्याख्या करना है उसके विपक्ष में, विपक्ष में मतलब उल्टे में, ठीक है। तो यहाँ पे व्याख्या आपको करनी है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है आपका लास्ट क्वेश्चन अथवा में गरीबी क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गरीबी क्या है।
भारत में गरीबी निवारण के लिए चलाई जा रही योजनाओं की व्याख्या आपको करनी है। तो गरीबी क्या है, भारत में बहुत ज़्यादा गरीबी आप लोग देखते होंगे अपने आसपास, और भारत में गरीबी निवारण के लिए, तो भारत में गरीबी निवारण के लिए चलाई जा रही योजनाओं, योजना कौन कौन से हैं, मध्यम वर्गीय परिवार को उठाने की कौन कौन सी योजनाएं ये लोग जानते होंगे, आसपास की योजनाओं के बारे में आप जानते होंगे उसके बारे में आप यहाँ पे लिख सकते हैं भाई, ठीक है। तो आई होप ये पूरा वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहा। तो ये रहा आपका जो कि इकोनॉमिक्स का पेपर सेकंड, तो ये आपके लिए यूजफुल रहा होगा वीडियो, तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें। साथ ही साथ अगर आपको किसी विषय के प्रश्न पत्र की जरूरत है तो प्लीज़ कमेंट करें, मैं उस पर आपके लिए वीडियो लेके जरूर आऊँगा। तो मिलते हैं ऐसी एक और यूजफुल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए थैंक यू।